Hello everyone, welcome to my channel CAIIB WITH ASHOK। तो फ्रेंड्स, आज हम CAIIB का तीसरा पेपर स्टार्ट करेंगे जो कि है ABFM या advanced business and financial management. Okay, तो advance business and financial management है फ्रेंड्स ये। तो चार मॉड्यूल हैं फ्रेंड्स इसमें भी, ए बी सी डी, और चारों मॉड्यूल में मिला करके लगभग चौबीस पच्चीस चैप्टर्स हमें कवर करने होंगे इसमें। पहला जो मॉड्यूल है फ्रेंड्स वो मैनेजमेंट को डेडिकेटेड है, यानी पूरा मैनेजमेंट हम यहाँ पर पढ़ेंगे। दूसरे मॉड्यूल में हम फाइनेंशियल मैनेजमेंट के एडवांस कॉन्सेप्ट्स को पढ़ेंगे, है ना, जिसमें हम, अ, लेवरेज वगैरह ये सारी चीज़ें सीखेंगे, आई आर आर, है ना, ये सब बहुत सा मतलब मैथमेटिकल है, पूरा पूरा मैथमेटिकल बेस्ड है। और तीसरा जो है वो मर्जर एक्विजिशन को डेडिकेटेड है तीसरा मॉड्यूल, इसमें भी न्यूमेरिकल प्लस थियरी है। और जो चौथा मॉड्यूल है फ्रेंड्स आपका वो थियरी बेस्ड है, जिसमें जो लेटेस्ट सोल्यूशंस आए हुए हैं बिजनेस को चलाने के लिए, जैसे, अ, साइबर सिक्योरिटी, ब्लॉकचेन और ये सारी चीज़ें आई हुई हैं, उसके बारे में है फ्रेंड्स। ओके, एक रफली मैं आपको बता दे रहा हूँ ताकि एक आइडिया लग जाए। तो हम यहाँ पहला मॉड्यूल, MODULE A स्टार्ट कर रहे हैं और मैं पैरेलल में ही मॉड्यूल बी भी स्टार्ट करूँगा, क्योंकि काफ़ी सारे लोगों की डिमांड है सर कि चूँकि मॉड्यूल बी में न्यूमेरिकल बेस्ड है तो उसको थोड़ा पहले करवाया जाए। तो मॉड्यूल बी भी आप मान लीजिए कि जो है पैरेलल में ही चल जाएगा, मॉड्यूल बी भी हम दोनों एक साथ ही कवर करेंगे। ओके, तो चलिए शुरू करेंगे इस लेक्चर को। तो ABFM का MODULE A है advanced business and financial management है। ये आपका चैप्टर नंबर, मतलब बुक नंबर थ्री है या कंपलसरी पेपर नंबर थ्री है। पहला चैप्टर है आपका बेसिक्स ऑफ मैनेजमेंट, उसका पार्ट वन हम यहाँ पर स्टडी करने वाले हैं। पूरा का पूरा जो मॉड्यूल है फ्रेंड्स वो मैनेजमेंट को ही है। देखिए ABM में एडवांस ABM में आपने HRM पढ़ रखा है, पहले सी मॉड्यूल हुआ करता था, अभी बी मॉड्यूल के तौर पर आप HRM पढ़ते हैं, ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट आप पढ़ते हैं। तो ह्यूम HRM तो आपने पढ़ रखा था, आपने MBA नहीं किया हुआ था, है ना, MBA करना बाकी रह गया था, उसी के लिए ABFM का MODULE A आपके लिए अब MBA भी करवा देगा। मैनेजमेंट क्या होता है पूरा मैनेजमेंट समझाएंगे आपको ये कायदे से। ओके, तो अब एक तरीके से आप समझ लीजिए ये एच आर, एच आर की डिग्री तो आपने ले ही रखी थी, अब MBA की भी डिग्री आपको मैं थोड़े दिन में ही हैंड ओवर करने वाला हूँ। ओके, तो इस लेक्चर में हम देखने वाले हैं what is management and what is management process. Okay, तो आइए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। Management is necessary for making our life और एनी टास्क और वेंचर सक्सेसफुल। तो मैनेजमेंट ज़रूरी होता है हमारी ज़िंदगी को, किसी काम को या किसी वेंचर को जिसे हम करते हैं सक्सेसफुल बनाने के लिए, चाहे वो इंडस्ट्री से रिलेटेड हो, बिजनेस से रिलेटेड हो या सर्विस एक्टिविटी से रिलेटेड हो टास्क, है ना, उन सबको सक्सेसफुल बनाने के लिए मैनेजमेंट ज़रूरी होता है।
मैनेजमेंट क्या होता है फ्रेंड्स? ओके, थोड़ा सा ऐसे समझ लीजिए जनरल सेंस में तो चीज़ें अच्छी रहेंगी। सबसे बढ़िया एग्जाम्पल मैनेजमेंट का होता है मैरिज, शादी। जब भी मतलब घर में जब भी आपकी शादी होती है ना, इतना काम होता है, इतना काम होता है, इतने स्टेप्स होते हैं, विश्वास मानिए कि मतलब उतने स्टेप्स कहाँ ही होते हैं। तो जैसे अब मान लीजिए जो है घर में आपके सिस्टर की शादी है, ठीक है, बारात आनी है, तो भाई बारात आएगी तो उसके लिए अब आपको टेंट वगैरह का इंतज़ाम चाहिए होगा, राइट। टेंट वाले से बात करिए, खाना बनाने वाले से बात करिए। मान लीजिए भाई हो सकता है आप बहुत रिच हैं, आपने डेस्टिनेशन वेडिंग कर दी है या एक ऐसा मैरिज हॉल बुक किया है जहाँ पर सब कुछ ऑटोमेटिक है, आपको बस केवल भाई आए, आप दस लाख रुपए दिए, आपने आंखें बंद की, काम खत्म हो गया, वो एक अलग बात है। लेकिन एक मिडिल क्लास जो है, जो आम आदमी है, वो ऐसा नहीं करता है। उसका जनरली यही होता है, वो टेंट हाउस वाले के पास जाएगा, टेंट बुक करेगा, खाने वाले के पास जाएगा, हलवाई वगैरह से उनसे मिल करके खाने की बुकिंग करेगा, है ना। उसके बाद में जयमाल वगैरह जो पड़ती है स्टेज वाले के लिए, फोटोग्राफी के लिए फोटोग्राफर के पास आप जाओगे, फ़ोटो फ़ोटो खींचनी है, वीडियोज़ वगैरह बनने हैं, है ना। उसके बाद में अब आजकल ड्रोन वगैरह का चलन आया हुआ तो ड्रोन वाले से बात करेंगे आप। सबसे सबको थोड़ा थोड़ा पैसा देते हैं, एडवांस पैसा देते हैं। और उसके बाद में ये इसी क्रम में फ्रेंड्स जो है, इसी क्रम में ये इवेंट्स होनी भी चाहिए। ऐसा नहीं है कि मतलब जो है बारात बाद में आएगी, जयमाल पहले होगा, है ना। हर चीज़ अपने सीक्वेंस में ही चलती है। तो आपने आपने ये जो कुछ भी मतलब पूरी मैरिज को जो ऑर्गेनाइज किया ना, पूरा ये जो सिस्टम देखा आपने कि कब कौन सा काम होना है और किस काम के लिए किस व्यक्ति की ज़रूरत है, किससे काम करवाना है, दैट इज़ मैनेजमेंट. अगर आपने एक सक्सेसफुली एक मैरिज अपने घर में करवाई हुई है तो विश्वास मानिए कि आप बहुत बढ़िया मैनेजमेंट कर लेते हैं कि कोई चीज़ गड़बड़ ना होने पाए, है ना। इसमें लोग नाराज़ भी होते हैं, वो भी मैनेज करना होता है शादियों में खास करके। <laughs> ये बताते हैं फूफा जी बहुत नाराज़ होते हैं। तो ये सारी चीज़ें जब आपने मैनेज कर ली कि हाँ ठीक है, समय से टेंट वगैरह लग गया, जयमाल की तैयारी हो गई, लोगों के लिए खाना बन गया, बाराती टाइम से आ गए, है ना। आफ्टर दैट उनको आपने जो भी डिनर वगैरह है वो सर्व किया गया, जयमाल वगैरह हुआ, फिर जो भी रस्म रिवाज है वो रस्म रिवाज हुए, विदाई हुई, सब कुछ जो है अगर स्टेप बाय स्टेप हो रहा है तो वो एक तरीके से आपने मैनेजमेंट ही किया हुआ है फ्रेंड्स, ओके। तो वही है, अगर आप ऐसा ना करते तो मुश्किल होता है। अब मैनेजमेंट भी कई प्रक्रिया, कई प्रोसेस से गुजरता है। मतलब पहले प्लानिंग होती है, फिर ऑर्गेनाइजिंग होती है, फिर उसके बाद में आप डायरेक्टिंग होती है, फिर कंट्रोलिंग होती है। ऐसे बहुत सारे स्टेप्स होते हैं। पहले आप प्लान करते हो कि करना क्या है, कैसे करना है, है ना। तो बहुत सारे स्टेप्स हैं, इन्हीं स्टेप्स को ही डेडिकेटेड है हमारा ये पूरा का पूरा मॉड्यूल ए। जितने भी स्टेप्स होते हैं मैनेजमेंट में, उन सभी स्टेप को एक एक चैप्टर बनाया गया है, ओके। तो कोई चिंता की बात नहीं है। तो मैनेजमेंट का मतलब आप मेरे ख्याल से आप समझ गए होंगे। पहला जो मैंने इसे सिंपल से समझा दिया आपको कि शादी वगैरह का ले लीजिए। दूसरा मैनेजमेंट का कोई भी, जैसे मान लीजिए आप बैंक में हैं, for example you are in a bank, है ना, बैंक में हैं और पता चल रहा है कि M D and M D and C E O जो है आपके यहाँ विजिट पर आ रहे हैं, आपके सर्कल में, आपके जोन में विजिट पर आ रहे हैं। तो ऐसे में उनका भी एक आइटनरी होता है, मतलब आइटनरी बोले तो मतलब स्टेप बाय स्टेप कब कितने बजे क्या होगा। नौ बजे एम डी सर उतरेंगे, नौ बज के दस मिनट पर उनको हम माला और तिलक लगा करके उनका स्वागत करेंगे। नौ बज के बीस मिनट पर वो अपना डायलॉग वगैरह मारेंगे, सबको मोटिवेट करेंगे, सबको जो है एड्रेस करेंगे। ये नौ बज के पचास मिनट पर जब ख़त्म होगा तो आफ्टर दैट उनको जो है एक गिलास पानी पीने के लिए बड़ी मुश्किल से दिया जाएगा, ठीक है। <laughs> थोड़ा बहुत मीठा वगैरह अगर खाते हो तो ठीक है, नहीं शुगर वगैरह है तो उसको अवॉइड करेंगे। फिर दस बजेगा, दस बजे जो है उनको ले करके हम जाएंगे जहाँ पर वो लोगों को पुरस्कृत करेंगे, जितने भी अच्छे मैनेजर्स जिन्होंने बढ़िया परफॉर्म किया है। तो ये, ये भी जो है एक तरीके से ये जो हो रहा है फ्रेंड ना, ये प्लानिंग वगैरह जो कुछ भी हो रही, इवेंट मैनेजमेंट कर रहे हैं आप, ये भी एक मैनेजमेंट है, ओके। तो ये दूसरा बढ़िया एग्जाम्पल हो गया। और तीसरा बढ़िया एग्जाम्पल, इससे भी ज़्यादा बढ़िया, आप अपनी ब्रांच में सबको, जब आप मैनेजर हैं, यू आर ए मैनेजर, आप ब्रांच में मैनेजर हैं, अगर सीनियर मैनेजर, चीफ मैनेजर, जो भी मैनेजर की पोस्ट पर हैं, आप अपने नीचे के जितने भी लोग हैं उन सबको जब आप मैनेज कर रहे हैं उस समय भी आप मैनेजमेंट ही कर रहे हैं। इसीलिए ये चैप्टर आपको पढ़ाया ही जा रहा है कि जब ब्रांच में आप होंगे, लोगों को आपको मैनेज करना पड़ेगा, हैंडल करना पड़ेगा, तो how you will do that, for that purpose we are studying management. अब देखिए डेफिनेशन पढ़ना ये सब तो हो ही जाएगा, लेकिन दिमाग में ये पिक्चर होनी चाहिए कि मैनेजमेंट हो क्या रहा है। तो देखिए यही, अब देखिए मैनेजमेंट इज नेसेसरी, हमें मैनेजमेंट की ज़रूरत होती है, क्यों? ताकि हम अपनी ज़िंदगी को, किसी काम को, कोई टास्क जैसे शादी वगैरह हमने बताया आपको एग्जांपल, या फिर अपनी ब्रांच को चलाना है, या कोई वेंचर लेते हैं, कोई बिजनेस स्टार्ट करते हैं आप, तो भाई उसको सक्सेसफुल बनाने के लिए हमें मैनेजमेंट की ज़रूरत होती है। चाहे अब वो टास्क कोई भी हो, वेंचर कोई भी हो, चाहे इंडस्ट्रियल वर्क हो, चाहे बिजनेस से रिलेटेड हो, चाहे सर्विस से रिलेटेड वर्क हो, उन सभी को सक्सेस बना, सक्सेसफुल बनाने के लिए हमें मैनेजमेंट की ज़रूरत होती है। अब उसके बाद में हम क्यों मैनेजमेंट पढ़ रहे हैं, तो उसके पीछे का कारण समझिए। All of us are aware that modern day banking has become significant component of Indian financial system. मतलब आज की जो मॉडर्न डे की बैंकिंग है वो हमारे इंडियन फाइनेंशियल सिस्टम का एक महत्वपूर्ण कंपोनेंट बन चुकी है, इंपॉर्टेंट पार्ट बन चुकी है। क्यों? Because of increasingly important role played by banks in economic development of country. क्योंकि बैंकों के द्वारा बहुत ही महत्वपूर्ण रोल अदा किया जा रहा है किस काम में? देश के इकोनॉमिक डेवलपमेंट के डेवलपमेंट में। तो देश के इकोनॉमिक डेवलपमेंट में कौन रोल अदा कर रहा है? बैंक। इस रोल अदा करने की वजह से हम जो है इंडियन फाइनेंशियल सिस्टम का एक इम्पॉर्टेंट पार्ट बन जाते हैं। कौन? बैंक वाले, या बैंक बन जाता है उनका पार्ट। इस वजह से हमें मैनेजमेंट आना चाहिए। In fact the role of entire financial sector for optimum allocation and utilization of financial resources has been continuously growing. तो अब चूँकि मैनेजमेंट मतलब कहने का कि हमने देखा कि जो बैंकिंग है वो इंडियन फाइनेंशियल सिस्टम में एक महत्वपूर्ण स्थान ग्रहण कर रही है। अब ऐसे में ज़रूरी है कि जो फाइनेंशियल सेक्टर है वो ऑप्टिमम एलोकेशन कर सके और यूटिलाइजेशन कर सके, किसका, फाइनेंशियल रिसोर्सेज का। इस पर बहुत ज़्यादा जोर देने की मतलब बहुत ज़्यादा जोर दिया जा रहा है कि जो फाइनेंशियल सेक्टर है उनको चाहिए कि लोगों का ऑप्टिमम एलोकेशन और यूटिलाइजेशन कर सकें, लोगों का ह्यूमन रिसोर्स का कर सकें, वस्तुओं का कर सकें, एसेट्स का कर सकें। तो उस पर जोर दिया जा रहा है, ठीक है, कि फाइनेंशियल रिसोर्सेज जो भी हैं उनका प्रॉपर यूटिलाइजेशन एलोकेशन किया जा सके, इस पर जोर दिया जा रहा है। इस वजह से it is therefore very important for bankers to understand the process of management and the function performed by manager along with their importance. तो ऐसे में ये ज़रूरी हो जाता है कि बैंकर्स को ये बात समझ में आए क्या कि प्रोसेस ऑफ मैनेजमेंट क्या होती है, कौन-कौन से फंक्शंस मैनेजर के द्वारा परफॉर्म किए जाते हैं और ये मतलब मैनेजमेंट क्यों इम्पोर्टेंस रखता है। ये बातें मैनेजर मतलब मैनेजर्स को, बैंकर्स को पता होनी चाहिए। इसी वजह से आपको ये पढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं। अब एक बार आपको मैनेजमेंट समझ में आ गया, मैनेजमेंट के फंक्शन समझ में आ गए, तो this understanding shall help the bankers face the short term as well as long term challenges being faced by them. उनके द्वारा, बैंकर्स के द्वारा जो भी शॉर्ट टर्म या लॉन्ग टर्म चैलेंजेस फेस किए जाते हैं बैंकर्स के द्वारा, उनकी अंडरस्टैंडिंग आपकी बढ़ेगी, उन, उनको आप अच्छे से समझ पाओगे। And shall also help the banking system become stronger and more and more resilient. अब इसकी वजह से क्या होगा कि बैंकिंग सिस्टम जो है और ज़्यादा मजबूत होगा। आपको मैनेजमेंट की समझ रहेगी तो पूरी की पूरी बैंकिंग इंडस्ट्री जो है, बैंकिंग सिस्टम मजबूत होगा, मोर रेजिलिएंट होगा और ज़्यादा मतलब क्षमतावान बनेगा एक तरीके से ना, परसिस्ट करेगा। Which is highly important for growth with financial stability. इस क्योंकि ये ज़रूरी किस लिए है, ये बहुत ज़रूरी है ताकि हम ग्रो करें, आगे तो बढ़ें, लेकिन फाइनेंशियल स्टेबिलिटी के साथ में, सिर्फ बढ़ते नहीं जा रहे हैं, है ना, सिर्फ बढ़ते ही नहीं जा रहे हैं। Financial stability will be there, financial stability भी होनी चाहिए for protecting the interest of the investors and customer. Financial stability रहेगी तभी हम जो है कस्टमर का या इन्वेस्टर्स का जो भी इंटरेस्ट, इंटरेस्ट मतलब उसका फ़ायदा होता है फ्रेंड्स, ओके, यहाँ जो ब्याज से नहीं है, इंटरेस्ट मतलब उसका फ़ायदा, ताकि हम कस्टमर का फ़ायदा और इन्वेस्टर्स का फ़ायदा देख सकें। तो ये हो गई फ्रेंड्स जो है बातें आपकी कि हमें मैनेजमेंट क्यों पढ़ना चाहिए। तो हमने यहाँ पर देखा कि मैनेजमेंट ज़रूरी होता है, चाहे हमारी लाइफ हो, चाहे कोई टास्क हो, चाहे कोई वेंचर हम करें, उसको सक्सेसफुल बनाने के लिए। अब जो टास्क है, जो वेंचर है, वो आपका बिजनेस से रिलेटेड हो सकता है, सर्विस से रिलेटेड हो सकता है, इंडस्ट्री से रिलेटेड हो सकता है। हम सभी को पता है कि जो आजकल की जो बैंकिंग है, मॉडर्न डे की बैंकिंग है, वो बहुत इंपॉर्टेंट कंपोनेंट बन चुकी है इंडियन फाइनेंशियल सिस्टम का, यानी पूरे भारत, पूरे देश के फाइनेंशियल सिस्टम में बैंकों का एक अच्छा खासा रोल है, है ना। क्योंकि भाई बैंकों की, बैंक जो है आजकल बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहे हैं, अदा कर रहे हैं इकोनॉमिक डेवलपमेंट में। कंट्री के इकोनॉमिक डेवलपमेंट में बैंकों का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, ठीक है। ऐसे में हमारे लिए ज़रूरी हो जाता है कि फाइनेंशियल सेक्टर को ये पता हो कि कैसे जो है जो फाइनेंशियल रिसोर्सेज हैं उनका ऑप्टिमम बेस्ट एलोकेशन और यूटिलाइजेशन कैसे किया जा सकता है। इस पर जोर दिया जा रहा है कि फाइनेंशियल रिसोर्सेज का हमें बेस्ट यूटिलाइजेशन आना चाहिए। इसलिए ये इंपॉर्टेंट हो गया है बैंकर्स के लिए कि वो समझे कि मैनेजमेंट की प्रोसेस क्या होती है, मैनेजर्स के द्वारा क्या फंक्शंस मतलब कौन-कौन से काम किए जाते हैं और उनकी इंपॉर्टेंस क्या है, इसके बारे में बैंकर्स को पता होना चाहिए। एक बार आपको ये समझ आ गई कि बैंक मैनेजमेंट क्या होती है, कैसे काम करती है, तो उससे आप क्या है कि जो शॉर्ट टर्म या लॉन्ग टर्म के जो आपके चैलेंजेस होते हैं, डे टू डे ऐसे ऐसे <clears throat> स्टाफ मेंबर मिलेंगे जिनको आपको मैनेज करना थोड़ा मुश्किल होगा, तो वहाँ पर जो भी चैलेंजेस वगैरह आप फेस कर रहे हैं उनको आप आ, मतलब आसानी से ओवरकम कर पाएंगे। साथ ही साथ में बैंकिंग सिस्टम को भी फ़ायदा होगा क्योंकि बैंकिंग सिस्टम स्ट्रांग होगा और ज़्यादा रिजिलियंट होगा, ज़्यादा से पहले पहले से ज़्यादा सहने वाला हो जाएगा अगर आपको समझ आ जाता है कि मैनेजमेंट कैसे काम करता है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है किसके लिए, अगर बैंक को ग्रो करना है और स्टेबल रखना है अपने आप को, फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रखनी है और ग्रो करना है, बढ़ना तो है आगे लेकिन स्टेबिलिटी के साथ अगर बढ़ना है तो उसके लिए ज़रूरी हो जाता है कि जो बैंक में लोग काम करते हैं उनको शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म चैलेंजेस को हैंडल करना आना चाहिए, ओके, जिससे कि हम कस्टमर के और जो हमारे इन्वेस्टर्स हैं उनके इंटरेस्ट को, उनके फ़ायदे को प्रोटेक्ट कर सकें, ओके। आगे बात करते हैं डेफिनेशन ऑफ मैनेजमेंट की। तो मैनेजमेंट को कई तरीके से डिफाइन किया जा सकता है। The term management could be defined in variety of ways, कई तरीके से डिफाइन किया जाता है। It could be referring to the person running an organization collectively who are responsible for decision making. तो इसमें वो व्यक्ति जो कि एक ऑर्गेनाइजेशन को रन कर रहा है, एक ऑर्गेनाइजेशन को चलाता है, जो कि रिस्पॉन्सिबल होता है डिसीजन लेने के लिए। तो कोई भी व्यक्ति जो किसी ऑर्गेनाइजेशन को चल रन कर रहा है और जो डिसीजन मेकिंग पावर रखता है, तो इस प्रोसेस को हम मैनेजमेंट कह सकते हैं। जैसे आप मान लीजिए, जैसे मैं ही अपनी ऑर्गेनाइजेशन चलाता हूँ, CAIIB WITH ASHOK है ना, तो इसमें क्या है कि मैं इस ऑर्गेनाइजेशन को भाई रन कर रहा हूँ, मैनेज कर रहा हूँ। आपके मैसेजेज आते हैं, आपकी कॉल्स आती हैं, आपकी क्वेरीज होती हैं टेलीग्राम पर, व्हाट्सएप पर, यूट्यूब पर। उसके बाद में कोर्स को पढ़ाना होता है, है ना, वीडियोज़ अपलोड करने होते हैं, अगर किसी का कोई कंसर्न है तो उसको भी देखना पड़ता है। तो ये सारी चीज़ें जो है मतलब एक तरीके से कलेक्टिवली अगर देखा जाए तो मैं ही ऑर्गेनाइजेशन को रन कर रहा हूँ और मेरी ही डिसीजन मेकिंग पावर यहाँ पर रहती है। तो ये जो कुछ भी मैं कर रहा हूँ इसको जो है हम मैनेजमेंट कह सकते हैं। कैम्ब्रिज डिक्शनरी के हिसाब से मैनेजमेंट का मतलब होता है, Cambridge dictionary refers to management as the activity or job of being in charge of a company, organization, department or team of employees. तो कैम्ब्रिज डिक्शनरी कहती है कि मैनेजमेंट का मतलब होता है वो एक्टिविटी या जॉब जिसमें आप इंचार्ज होते हैं किसी कंपनी के, किसी ऑर्गेनाइजेशन के इंचार्ज होते हैं, किसी डिपार्टमेंट के इंचार्ज होते हैं, कोई टीम है उसके इंचार्ज होते हैं, तो उसे ही मैनेजमेंट कहा जाता है। मैनेजमेंट, मैनेजमेंट का मतलब जब आप किसी कंपनी के, जब किसी ऑर्गेनाइजेशन के, जब किसी डिपार्टमेंट के, जब किसी टीम के अगर जो है इंचार्ज होते हैं और उस इंचार्ज होने के तौर पर आपको जो भी एक्टिविटीज और जॉब्स परफॉर्म करनी पड़ती है, दैट इज मैनेजमेंट। ये है Cambridge dictionary. Okay, we could even say that three component of management refers to. अब यहाँ पर अगर आप जो है, अ, मैनेजमेंट में हैं तो आपके पास तीन कंपोनेंट्स होंगे। तीन कंपोनेंट होते हैं मैनेजमेंट के, कौन कौन सी? देयर ऑर्गेनाइजिंग स्किल, यानी कि जब आप क्या हैं, जब आप जो है किसी कंपनी के इंचार्ज हैं, जब आप किसी ऑर्गेनाइजेशन के इंचार्ज हैं, तो तीन कंपोनेंट मैनेजमेंट के आते हैं। आपकी ऑर्गेनाइजिंग स्किल कैसी है, देयर स्किल एज एंटरप्रेन्योर, आपकी एंटरप्रेन्योर के तौर पर स्किल कैसी है, और साथ ही साथ में getting best out of their team members, अपनी टीम मेंबर से आप कैसे बेस्ट पा सकते हैं, ये तीन कंपोनेंट्स होते हैं। द स्किल फॉर ऑर्गेनाइजिंग, अब यहाँ ऑर्गेनाइजिंग स्किल की बात करी गई, चीज़ों को ऑर्गेनाइज करना friends. Okay, the skill for organising would obviously include the traditional skill, principles and technique of management which have evolved over a period of time and are continuously evolving. तो अगर ऑर्गेनाइजिंग स्किल की बात करें तो the skill for organising would obviously include, तो ऑर्गेनाइजिंग स्किल में आपके ट्रेडिशनल स्किल जो पहले से चली आ रही स्किल्स हैं, पहले से चले आ रहे जो सिद्धांत वगैरह हैं, और वो टेक्निक मैनेजमेंट की जो टेक्निक्स हैं, ये सभी जो है इसमें इंक्लूड होती हैं। किसमें? स्किल ऑफ ऑर्गेनाइजिंग में। और जो टेक्निक ऑफ मैनेजमेंट है जो कि काफ़ी समय से धीरे धीरे आगे बढ़ रही, इवॉल्व हो रही हैं, डेवलप हो रही हैं, और अभी भी इवोल्यूशन का काम यानी कि इवॉल्व होने का काम चला हुआ है। तो ये सारी चीज़ें आपका आ जाती हैं किसमें? मैनेजमेंट में। हेनरी फॉयल है ना, Henri Fayol widely accepted as founder of modern management method. थोड़ा ध्यान रखिएगा, founder of modern management method यानी आधुनिक युग के जो मैनेजमेंट मेथड हैं उनके फाउंडर हेनरी फॉयल को बताया जाता है। Was an early management writer who was instrumental in contributing immensely to formal organisational theory. तो इन्होंने फॉर्मल ऑर्गेनाइजेशनल थ्योरी में कंट्रीब्यूशन दिया हुआ है अपना। हेनरी फॉयल है ना, हेनरी फॉयल बोल दीजिए, इनको बोलते हैं founder of modern management method. उसके बाद में इन्होंने जो थियरी दी है वो फॉर्मल ऑर्गेनाइजेशनल थियरी है। तो देखिए हेनरी फॉयल जो थे फ्रेंड्स जो है ये एक कंपनी में काम किया करते थे, ठीक है। तो कंपनी में काम किया करते थे तो क्या हुआ कि थोड़ा सा इंटरेस्टिंग बातें यहाँ पर समझ लेंगे तो चीज़ें ज़रा सा जहन में रहेंगी, ध्यान में रहेंगी। तो हेनरी फॉयल जो है जिस कंपनी में काम करते थे उसकी स्थिति बहुत ख़राब थी, ठीक है, बहुत ज़्यादा स्थिति ख़राब थी। तो हेनरी फॉयल ने अपने जो बॉस वगैरह थे उनसे कहा कि सर मुझे जो है यदि आप मौका दें तो इस कंपनी की स्थिति को मैं सुधार सकता हूँ। लेकिन जैसा कि आपको पता ही होगा कि आप अगर अपने सर्कल हेड से या अपने जोनल हेड से ये बात बोल दें कि सर आप मुझे जोन चलाने के लिए दीजिए और मैं जो है इसको प्रॉफिट में ला दूंगा, तो ये वैसी बात हो गई, ईगो हर्ट हो जाता है। ईगो हर्ट हुआ लोगों का, उन्होंने उनको मौका नहीं दिया। लेकिन जब ये बात मालिक को पता चली कि देयर इज अ पर्सन जो कि ये इंटरेस्टेड है, वो बोलता है कि मैं इसको प्रॉफिट में ला सकता हूँ, तो उसने कहा कि मैं चांस लेने के लिए तैयार हूँ, है ना, जस्ट क्योंकि भाई अल्टीमेटली वही बॉस है। तो उसने कहा कि ठीक है तुम चला करके मुझे छः महीने का टाइम उन्होंने दिया कुछ इस तरीके का। तो उन्होंने उसको, हेनरी फॉयल ने उसको मैनेज करके दिखाया उन्होंने, और छः महीने में चीज़ें काफ़ी सारी इम्प्रूव हुई। तो जब इम्प्रूव हुई तो मैं, मैं जो मालिक थे उन्होंने इनको जो है इनका पोस्ट ही जो है ऊंचा कर दिया। और जब इनकी पोस्ट ऊंची हो गई, एमडी वगैरह जब ये बन गए उसी कंपनी के, तो अगले 25 वर्षों तक इन्होंने उस कंपनी को वहाँ पर रन किया। और उस दौरान उन्होंने बहुत सारे रिसर्च वगैरह करी, एक्सपेरिमेंट्स किए। मतलब कहने का कि ऐसे समझ लीजिए ये वो व्यक्ति हैं जिन्होंने मैनेजमेंट, मतलब इन्हें मैनेजमेंट गुरु भी कह सकते हो आप एक तरीके से ना, तो मैनेजमेंट कैसे किया जाता है उस पर पूरी रिसर्च ही कर डाली उन 25 वर्षों में अपनी नौकरी के दौरान ही। मतलब आप सोचिए, आप बैंक में अभी जॉब कर रहे हैं, लेकिन जॉब करते करते आप दो तीन किताबें लिख डालो, इतना टैलेंट हो जाए, ये उस लेवल के व्यक्ति थे, ठीक है। तो इसीलिए इनको हेनरी फ्लॉयड को बोला जाता है मॉडर्न मैनेजमेंट मेथड के फाउंडर्स के तौर पर इनको देखा जाता है, ठीक है। ये पह-, मतलब शुरुआत में मैनेजमेंट के बारे में जिन्होंने लिखने की कोशिश की उनमें से एक है जिन्होंने formal organisation theory, formal organisation theory की एक ऑर्गेनाइजेशन फॉर्मली एक्चुअल में कैसी होनी चाहिए वो हेनरी फ्लॉयड ने बताया था, ठीक है। जैसे जैसे ये पूरा आप पढ़ोगे फ्रेंड जो है ये मॉड्यूल ए पढ़ोगे ना, वैसे वैसे चीज़ें आपको और भी क्लियर होती जाएंगी कि क्या हो रहा है एक्चुअल में। The theory propounded by Henri Fayol included six type of organisational activity which also included management. तो हेनरी फॉयल ने जो थियरी दी थी, जो थियरी बताई थी, उसमें छः तरीके की ऑर्गेनाइजेशनल एक्टिविटी के बारे में जिक्र होता है, जिनमें से एक मैनेजमेंट भी है। मैनेजमेंट भी यानी कि छः एक्टिविटी की बात की जिनमें से एक मैनेजमेंट है। Okay, it also explain the various function and principles of management. यानी कि हेनरी फ्लॉयड की जो थियरी थी उसमें जो डिफरेंट डिफरेंट फंक्शंस थे, जो डिफरेंट डिफरेंट सिद्धांत थे, प्रिंसिपल्स थे मैनेजमेंट के, उनके बारे में भी एक्सप्लेनेशन दी गई है। हिज कंटेम्प्रेरी, अब उसके बाद में क्या हुआ कि उसी उन्हीं के समकालीन, कंटेम्प्रेरी मीन समकालीन, जैसे, अ, जब गांधी जी हैं और उसी समय वहाँ पर सोचिए कि अमेरिका में विंस्टन चर्चिल हैं, वहाँ के राष्ट्रपति है ना, तो कंटेम्प्रेरी मतलब समकालीन एक समय के। Frederick Winslow Taylor introduce method to improve the industrial efficiency. तो बोलते हैं कि फ्रेडरिक जो टेलर थे, विंस्लो टेलर थे फ्रेंड्स जो है, ये इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन के टाइम के हैं, मतलब जो है इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन जब, अ, औद्योगिक क्रांति हो रही थी उसके बारे में, ठीक है। तो थोड़ा सा जो डिफरेंस है, हेनरी फ्लॉयड जो थे इन्होंने फ्रेंड्स ना थियोरेटिकल एस्पेक्ट की बात की थी, थियोरेटिकल एस्पेक्ट की बात की थी, मतलब इन्होंने कहा कि हम आपको सिद्धांत दे रहे हैं, उसकी सहायता से आप अपने काम को करिए। मतलब हमने ये बता दिया कि हाँ ऐसा होना चाहिए। अब वो आपकी कंपनी में कैसे लागू होगा? जैसे हमने कहा कि अगर बच्चे अच्छी मेहनत करेंगे तो वो पास होंगे, तो अच्छी मेहनत कैसे करेंगे अब वो आपका लुकआउट होगा। ओके फ्रेंड, तो ये हेनरी फॉयल का कॉन्सेप्ट था। तो ये थियोरेटिकल एस्पेक्ट में गए हुए थे, जबकि उसी जगह पे जो फ्रेडरिक विंस्लो टेलर थे ये प्रैक्टिकल कॉन्सेप्ट पर गए हुए थे, मतलब एक्चुअल में इम्प्लीमेंटेशन, इनके जो सिद्धांत थे वो सिद्धांत नहीं थे बल्कि एक्चुअल में इम्प्लीमेंटेशन था उन सिद्धांतों का जो जो है हेनरी फॉयल ने दिए हुए थे एक तरीके से, ठीक है। तो उनके contemporary Frederick Winslow Taylor introduce method to improve the industrial efficiency, industrial efficiency को इम्प्रूव करने के मेथड दिए हुए किसने? फ्रेडरिक विंस्लो टेलर ने। यानी कि इंडस्ट्री में कैसे हम ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन कर सकते हैं उसके मेथड्स को इंट्रोड्यूस किया था फ्रेडरिक विंस्लो टेलर ने। टेलर की बुक का नाम है the principles of scientific management, जो कि 1911 में पब्लिश हुई थी and was voted as most influential management book of the twenty century. बीसवीं शताब्दी की सबसे ज़्यादा इन्फ्लुएंशियल बुक के रूप में इसे देखा जाता है। तो फ्रेडरिक विंस्लो टेलर की टेलर की बुक का नाम है the principle of scientific management. देखिए जो भी नाम वाली चीज़ें होती हैं ना वो बहुत पूछी जाती हैं, क्योंकि ए बी एफ एम पहली बार है तो भाई दो तीन क्वेश्चन तो मतलब इसमें से आप ले ही लो जो है। जैसे पहला हेनरी फ्लॉयड वाला ये जो क्वेश्चन है, हेनरी फ्लॉयड को founder of modern management methods कहा जाता है। तो क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा who is which of the following is which of the following is called founder of modern management methods, तो हेनरी फॉयल हो जाएगा। The theory given by Henri Fayol was formal organisation theory, तो ये आपसे पूछा जा सकता है। दूसरा जो आपसे ये पूछा जाएगा, ये फ्रेडरिक विंस्लो टेलर की बुक का नाम क्या है, the principle of scientific management. तो ये चीज़ें पूछी जाती है फ्रेंड्स, ओके। इनके द्वारा साइंटिफिक मैनेजमेंट, यहाँ पर जो साइंटिफिक मैनेजमेंट के सिद्धांतों को इन्होंने दिया था, मतलब इन्होंने क्या कहा कि हमको जो आ, मतलब इंडस्ट्रियल इफिशियंसी लानी है उसके लिए साइंटिफिक मेथड यूज करने की ज़रूरत है। साइंटिफिक साइंस का यूज करके हम यहाँ पर मैनेजमेंट करेंगे, इसलिए इन्हें साइंटिफिक मैनेजमेंट का जनक कहा जा सकता है। Scientific management is also known as Taylorism, यानी कि टेलर से ही टेलरिज्म कहा गया। Is a management theory which was used for analysing and synthesising work flow with main objective of improvement of economic efficiency and labour productivity. तो जो साइंटिफिक मैनेजमेंट था, ये टेलरिज्म था, वो मैनेजमेंट थियरी है कि क्या करती है, एनालाइज करती है और सिंथेसाइज करती है वर्क फ्लो को, वर्क फ्लो को यानी कि काम को कैसे, मैंने आपको बताया नहीं मैनेजमेंट में स्टेप्स होते हैं, स्टेप बाय स्टेप कैसे हम हमें काम को यहाँ से चलना है और यहाँ पहुँचना है, तो कैसे क्या क्या स्टेप्स लेते हुए हमें वहाँ पहुँचना है, उस उस पर जोर देती है। और यहाँ पर उद्देश्य क्या रहता है, इकोनॉमिक इफिशियंसी, यानी कि कम से कम जो है दाम खर्च, मतलब कम से कम कॉस्ट लगे और ज़्यादा से ज़्यादा लेबर प्रोडक्टिविटी आए, ज़्यादा से ज़्यादा, यानी कि एक लेबर जो दिन भर में दस, दस पंखे बना रहा है, दस फैंस बना रहा है, वो सौ फैन बनाने लगे, टारगेट यही है। और जहाँ पर एक लेबर को हमको चार सौ रुपये देने पड़ रहे हैं दिन भर के, वहाँ उसको हमें दो सौ रुपये ही देने पड़े। ऐसा मतलब कोशिश की गई साइंटिफिक मैनेजमेंट के थ्रू, जिसको आ, किसने बताया, बनाया था, फ्रेडरिक विंस्लो टेलर ने। इनकी बुक का नाम है the principles of scientific management. Several parts of the theory relating to industrial engineering and management are still relevant. तो इनके द्वारा जो ये टेलरिंग की या साइंटिफिक मैनेजमेंट की थ्योरी दी गई वो अभी भी रिलेवेंट हैं। बहुत सारे पार्ट अभी जो थ्योरी के पार्ट हैं जो कि इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग एंड मैनेजमेंट से रिलेटेड हैं वो अभी भी रिलेवेंट हैं, वैलिड हैं। तो हमने कहाँ से बात की थी? डेफिनेशन ऑफ मैनेजमेंट से। तो इसमें हमने देखा था डेफिनेशन ऑफ मैनेजमेंट को में जो टर्म है मैनेजमेंट उसको कई तरीके से हम डिफाइन कर सकते हैं, उसकी डेफिनेशन दे सकते हैं। जैसे it could be referring to person, ये उस व्यक्ति को रेफर करता है मैनेजमेंट, वो वह व्यक्ति है मैनेजमेंट कर रहा है जो कि कोई ऑर्गेनाइजेशन चलाता है कलेक्टिवली, जो कि रिस्पॉन्सिबल है डिसीजन मेकिंग के लिए, जो कि निर्णय लेने के लिए है रिस्पॉन्सिबल है। कैम्ब्रिज डिक्शनरी क्या कहती है, मैनेजमेंट का मतलब होता है कोई व्यक्ति जब वो किसी कंपनी का, किसी ऑर्गेनाइजेशन का, किसी डिपार्टमेंट का, किसी टीम का अगर इंचार्ज है तो उसके द्वारा जो भी एक्टिविटी या जॉब्स परफॉर्म की जाती हैं दैट इज़ मैनेजमेंट. ओके, उसके बाद में जो मैनेजमेंट है उसके तीन कंपोनेंट की बात की, व्यक्ति की ऑर्गेनाइजिंग स्किल, उसकी स्किल एज ए एंटरप्रेन्योर और उस अपनी टीम से बेस्ट जो है रिजल्ट फाइंड आउट करना, ये तीन कंपोनेंट्स होते हैं जान लीजिए मैनेजमेंट की, जिसमें से ऑर्गेनाइजिंग जो स्किल है friends, sorry skill for organising में ट्रेडिशनल स्किल्स, सिद्धांत और टेक्निक्स, मैनेजमेंट के जो सिद्धांत और टेक्निक्स हैं वो सभी ऑलरेडी इंक्लूड होते हैं, और ये जो भी टेक्निक्स और प्रिंसिपल्स वगैरह हैं ये समय के साथ धीरे धीरे इवॉल्व हो रहे हैं और अभी भी इनका इवॉल्व होना चालू है। उसके बाद हमने देखा कि हेनरी फ्लॉय फॉयल जो थे उन्हें हम कह सकते हैं मॉडर्न मैनेजमेंट मेथड के फाउंडर, यानी कि मॉडर्न मैनेजमेंट के जो आधुनिक मैनेजमेंट के जो मेथड्स हैं उनके फाउंडर थे हेनरी फॉयल। ओके, और इन्होंने जो थियरी दी थी वो थी formal organisation organisation theory, formal organisation theory. Henri Fayol ने जो थियरी प्रपाउंड की थी, बताई थी, उसमें छः तरीके की ऑर्गेनाइजेशनल एक्टिविटी का जिक्र किया था, उनमें से एक मैनेजमेंट भी है। और इसमें जो ये इनकी थियरी है वो एक्सप्लेन करती है डिफरेंट डिफरेंट जो फंक्शन, डिफरेंट डिफरेंट जो प्रिंसिपल या सिद्धांत है मैनेजमेंट के, उनके बारे में। उनके जो कंटेम्प्रेरी थे, यानी कि हेनरी फॉयल के कंटेम्प्रेरी थे फ्रेडरिक विंस्लो टेलर, इन्होंने इंडस्ट्रियल इफिशियंसी को इम्प्रूव करने के मेथड को इंट्रोड्यूस किया था, यानी इंडस्ट्री में ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन हो सके उसके मेथड को ईजाद किया था। इन टेलर की जो बुक है उसका नाम है the principles of scientific management, 1911 की ये बुक पब्लिश हुई थी और इसे 20वीं शताब्दी की सबसे इन्फ्लुएंशियल बुक के नाम से भी जाना जाता है। साइंटिफिक मैनेजमेंट को टेलरिज्म के नाम से भी जाना जाता है। साइंटिफिक मैनेजमेंट का मतलब हम टेलरिज्म भी कह सकते हैं। ओके, ये एक मैनेजमेंट थियरी है जहाँ पर जो भी व्यक्तियों के द्वारा वर्क फ्लो है, जो वर्क फ्लो है उसको एनालाइज करना, सिंथेसाइज करना, सिंक्रोनाइज करना है ना, और साथ ही साथ में ये काम हमें करने ही है, जो भी काम है उनको मतलब कैसे किया जाना है, ओके, उसके लिए एनालिसिस करना साइंटिफिक मैनेजमेंट में आता है। साथ ही साथ में वर्क फ्लो को सिंथेसाइज करना है, कैसे कैसे स्टेप बाय स्टेप से आगे बढ़ेगा उसके बारे में पूरा रिसर्च की जाती है। और यहाँ पर उद्देश्य क्या होता है टेलरिज्म का, वो होता है कि इकोनॉमिक एफिशिएंसी को बढ़ाना और लेबर प्रोडक्टिविटी को बढ़ाना, यानी कि लेबर ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन कर सकें और कॉस्ट जो है हम कम से कम लगाएं। ओके, थियरी के बहुत सारे पार्ट ऐसे हैं जो कि अभी भी रिलेवेंट हैं, इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग और मैनेजमेंट से रिलेटेड हैं। Okay, to quote Henri Fayol, Henri Fayol कौन थे? जो मतलब मॉडर्न मैनेजमेंट मेथड्स के फाउंडर हैं हेनरी फॉयल। तो उनको कोट अगर किया जाए तो वो बताते हैं मैनेजमेंट के बारे में, ये पूरी डेफिनेशन है उनकी यहाँ तक मेरे ख्याल से। To manage is to forecast and plan, to organise, to command, to coordinate and to control. तो मैनेज का मतलब होता है, मैनेज करने का मतलब होता है फोरकास्ट करना और प्लान करना, ऑर्गेनाइज करना, कमांड करना, कोऑर्डिनेट करना, कंट्रोल करना। इतनी बातें उन्होंने हेनरी फॉयल ने बताई। फिर हर एक को समझाया भी कि फोरकास्ट और प्लान का क्या मतलब है, ऑर्गेनाइज का क्या मतलब है, समझ रहे हैं। फिर उसके बाद में कमांड का क्या मतलब है, मैंने कहा कंट्रोल का क्या मतलब, ये सारी बातें उन्होंने बताई। To foresee and plan means examining the future and drawing the drawing of the plan for action. मतलब अगर टू फोरसी या फोरकास्ट एंड प्लान का मतलब है कि हमें प्लानिंग करने की ज़रूरत है, हम फ्यूचर को एग्जामिन करेंगे, भविष्य क्या होगा, कैसा होगा, हम क्या कर सकेंगे, और उसी के हिसाब से अपना प्लान बनाना। जैसे हमें आगे चल करके पचास करोड़ रुपए का प्रॉफिट कमाना है, कोई बैंक सोचता है कि हमें पचास करोड़ का प्रॉफिट बना, कम, बनाना है, कमाना है, ठीक है। तो हमने फ्यूचर एग्जामिन किया भाई कि हम पचास करोड़ का प्रॉफिट कमाएंगे, अब कैसे हम ये पचास करोड़ का प्रॉफिट कमाएंगे, उसके लिए हम प्लान ऑफ एक्शन तैयार करेंगे। Okay, to organise means building up the dual structure, material and human of the undertaking. To organise का मतलब हमें चीज़ों को ऑर्गेनाइज करना होगा, यहाँ पर डुअल स्ट्रक्चर तैयार करेंगे, एक तो मटेरियल होगा और दूसरा ह्यूमन रिसोर्स होगा, इन दोनों को मिला करके ऑर्गेनाइज करेंगे, मटेरियल को भी ऑर्गेनाइज करेंगे, ह्यूमन को भी ऑर्गेनाइज करेंगे, ताकि हमारा जो है, जो हमने ये प्लान किया हुआ है उसको हम एग्जीक्यूट कर सकें। To command means binding together, unifying and harmonising all activities and effort. Command करने का मतलब जैसे हिटलर ने कमांड किया, पूरी की पूरी जर्मनी को एक साथ लेकर के आया, तो उसने वही है। तो टू कमांड का मतलब बाइंडिंग टुगेदर, सबको एक साथ बाइंड करना, यूनिफाई करना, एक में मिला देना एक तरीके से ना, सभी एक्टिविटीज़ और एफर्ट को हार्मोनाइज करना। जैसे कि मैंने बताया कि शादी में हर एक काम को एक सर्टेन टाइम पर ही होना चाहिए, तो वही है हार्मोनाइज करना, एक समय पर एक एक्टिविटी होते जाए और धीरे धीरे पूरा कार्यक्रम खत्म हो जाए। To control means seeing that everything occurs in conformity with establish rules and expressed demand, है ना। टू कंट्रोल मतलब हम यहाँ पर कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं कि हर चीज़ जैसा भी नियम कानून बना हुआ है उसी के कन्फर्मिटी, उसी के हिसाब से ही चीज़ें हों, जैसा हमने सोचा हुआ है, जो भी हमने बनाया, नियम बनाए रखे हैं उसी की कन्फर्मिटी में ही हर चीज़ को होना चाहिए। जो भी हमारी डिमांड्स वगैरह हैं, जो भी हमारे इस्टेब्लिश रूल्स हैं, उसी के अकॉर्डिंग ही चीज़ों को होना चाहिए। ओके, तो ये था हेनरी फॉयल की डेफिनेशन ऑफ मैनेजमेंट। तो इसमें हमने देखा कि हेनरी फॉयल ने क्या कहा कि मैनेजमेंट का मतलब होता है to manage is to forecast and plan, चीज़ों को फोरकास्ट करें और प्लान करें, ऑर्गेनाइज करें, कमांड करें, कोऑर्डिनेट करें, कंट्रोल करें। फिर हमने देखा कि to plan and to forecast and plan का क्या मतलब है कि फ्यूचर में हमें क्या चाहिए उसके हिसाब से प्लान बनाना। ओके, ये होता है to foresee and plan. To organise का मतलब है कि हमें सभी को एक साथ लेकर आना होगा, चाहे वो मटेरियल हो चाहे वो ह्यूमन रिसोर्स हो, इन सभी को यूज करके हमें अपना काम करना है। ह्यूमन रिसोर्सेज को भी यूटिलाइज करना है। मटेरियल का मतलब भाई कोई फैक्ट्री है वहाँ पर मटेरियल भी होगा। हमारे पास जैसे मान लीजिए एसी बनाने की कंपनी है तो एसी में जो भी रॉ मटेरियल लगता है एसी बनाने के लिए वो सारी चीज़ें और प्लस ह्यूमन रिसोर्सेज, इन सबको एक साथ इकट्ठा करना, ऑर्गेनाइज करना। कमांड करने का मतलब होता है कि हर एक को एक साथ लेकर के आना, सभी एक्टिविटीज़ को, एफर्ट्स को हार्मोनाइज करना कि वो उसी क्रम में हो जिस क्रम में होनी चाहिए। टू कंट्रोल का मतलब चीज़ों को जो इस्टेब्लिश रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं उसके हिसाब से ही कन्फर्मिटी में होना। ओके, एक्सप्रेस डिमांड के हिसाब से, इस्टेब्लिश रूल्स के हिसाब से चीज़ों का होना कंट्रोल कहलाता है। फिर आती है बात जो है फ्रेंड्स पीटर ड्रकर की, अ फेमस मैनेजमेंट गुरु। ये भी एक फेमस मैनेजमेंट गुरु हैं Peter Drucker. In his book, अब इनकी भी बुक है तो इसका मतलब नाम इंपॉर्टेंट हो गया, मैनेजमेंट टास्क रिस्पॉन्सिबिलिटीज प्रैक्टिसेस। तो ध्यान रखिएगा बुक का नाम है मैनेजमेंट टास्क रिस्पॉन्सिबिलिटीज प्रैक्टिसेस। ये है book by Peter Drucker. Has written that Frederick W Taylor, है ना, Frederick Winslow Taylor was the first man in recorded history who deemed work deserving the systematic observation and study. तो जो आपके पीटर ड्रकर हैं उन्होंने ये लिखा, कहा कि भाई जो फ्रेडरिक टेलर थे या टेलरिज्म जो सिद्धांत लेकर आए थे, जिन्होंने साइंटिफिक मैनेजमेंट की बात की थी, किसने? टेलर ने साइंटिफिक मैनेजमेंट की बात की थी। तो ये पहले व्यक्ति थे रिकॉर्डेड हिस्ट्री में जिन्होंने ये कहा कि जो काम होता है, वर्क होता है, क्या नाम है, फैक्ट्री वगैरह का, उसको सिस्टमेटिकली ऑब्जर्व करने और स्टडी करने की ज़रूरत है। इस बात पर जोर देने वाले पहले व्यक्ति कौन थे? फ्रेडरिक टेलर। पहले लोग इस मतलब जो है वर्क को बस भाई घर बन रहा है, घर आपका बनना है, बनेगा, बात खत्म हो गई, धीरे धीरे बनता रहेगा, कुछ ना कुछ होता रहेगा, ऐसे होता था काम। लेकिन इस चीज़ को टेलर ने कहा नहीं, साइंटिफिकली हमको इसको काम को करना है, पहले हम चीज़ें प्लान करेंगे किस हिसाब से पहले क्या बनेगा, पहले पिलर बनेंगे, फिर छत पड़ेगी, फिर आपका वायरिंग का काम होगा, फिर प्लम्बरिंग का काम होगा। ये सारी चीज़ें सिस्टमेटिकली जो है ऑब्जर्वेशन और स्टडी की ज़रूरत है। इस बात पर जोर किसने, फ्रेडरिक डब्ल्यू टेलर ने दिया था। Management is not common sense but sorry management is not common sense alone but a discipline, a culture, a art, an art and science at the same time. तो मैनेजमेंट कॉमन सेंस नहीं है अकेला, बल्कि एक, एक डिसिप्लिन है, एक कल्चर है, एक आर्ट है, एक साइंस है, सब कुछ एक साथ है, एक ही समय पर सब कुछ है। मतलब इसमें साइंस भी लगेगी, इसमें आर्ट भी लगेगा, इसमें डिसिप्लिन भी लगेगा, इसमें कल्चर भी लगेगा, सब कुछ लग जाता है। तो ये सारी चीज़ें मैनेजमेंट होती हैं। It represents people, their achievements or failure, denote the effectiveness of management or mismanagement of the organisation's affair. तो ये मैनेजमेंट जो है लोगों को रिप्रेजेंट करता है, उनके अचीवमेंट्स को, उनके फेलियर को डिनोट करता है। ठीक है, अगर आपने अचीवमेंट की है तो इसका मतलब मैनेजमेंट की इफेक्टिवनेस अच्छी है, अगर आपने फेलियर किया है तो इसका मतलब मिसमैनेजमेंट हो रहा है ऑर्गेनाइजेशन के जो भी टास्क, अफेयर का मतलब जो भी काम है उसमें मिसमैनेजमेंट हो रहा है। ओके, तो ये हो गई फ्रेंड्स जो है बातें कुछ और। तो हमने यहाँ पर देखा पीटर ड्रकर जो कि मैनेजमेंट गुरु हैं, मशहूर मैनेजमेंट गुरु हैं, उनकी बुक का नाम है management task responsibilities and practices. ठीक है, उन्होंने बताया था कि फ्रेडरिक टेलर जो है, फ्रेडरिक टेलर पहले व्यक्ति थे रिकॉर्डेड हिस्ट्री में, इतिहास के पहले ऐसे व्यक्ति थे जिन्होंने ये माना कि जो वर्क है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन का उसको सिस्टमेटिक ऑब्जर्वेशन और स्टडी की ज़रूरत होती है। इसीलिए टेलर का जो सिद्धांत है उसे साइंटिफिक मैनेजमेंट मेथड कहा जाता है। साइंटिफिक मैनेजमेंट, मैनेजमेंट केवल कॉमन सेंस नहीं है कि हाँ मैनेज हो जाएगा, बल्कि ये एक डिसिप्लिन है अपने आप में, एक कल्चर है, एक साइंस और आर्ट, सब कुछ एक साथ में ये होता है। ये मैनेजमेंट लोगों को रिप्रेजेंट करता है, उनकी अचीवमेंट और उनके फेलियर्स को रिप्रेजेंट करता है। अचीवमेंट तब होगी जब आपका मैनेजमेंट इफेक्टिव होगा, फेलियर तब होगी जब आप ऑर्गेनाइजेशंस के वर्क को, ऑर्गेनाइजेशंस के अफेयर का मिसमैनेजमेंट करेंगे। ओके, तो ये मैनेजमेंट के बारे में बातें हो गई। अब मैनेजमेंट प्रोसेस की बात कर लेते हैं। यहाँ पर बिल्कुल छोटा सा टॉपिक है। Productivity is very important in any business organisation. किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में भाई प्रोडक्टिविटी बहुत ज़रूरी है। हम जैसे बैंक चलाते हैं तो हमारा उद्देश्य क्या होता है? प्रॉफिट कमाना, जनता की सेवा करना प्लस प्रॉफिट कमाना। There is continuous demand on people at the helm of affair to increase productivity for increasing profit to meet the expectation of stakeholders and the society. तो जो भी लोग जो है मतलब प्रोडक्टिविटी का मतलब जो है, जो भी लोग कंपनी के अफेयर्स को देखते हैं, कंपनी के काम को देखते हैं, उनसे हमेशा यही कहा जाता है कि आप प्रोडक्टिविटी बढ़ाइए ताकि प्रॉफिट बढ़े, और प्रॉफिट बढ़े जिससे कि जो है जो जिसने पैसा इन्वेस्ट किया उसको फ़ायदा हो, साथ ही साथ में सोसाइटी को भी फ़ायदा होना चाहिए। The process of management involve multiple actions performed in a series to achieve the objective of business enterprise. जो मैनेजमेंट की प्रोसेस होती है उसमें मल्टीपल एक्शंस जो है एक सीरीज में परफॉर्म किए जाते हैं। पहले ए काम होगा, फिर बी, फिर सी, फिर डी, है ना। जैसे आपको अगर जो है, जैसे मॉर्निंग में उठते हैं तो भाई उठते हैं तो पहले फ्रेश होते हैं, फिर स्नान करते हैं, फिर पूजा पाठ करते हैं, फिर कपड़े पहनते हैं, तैयार होकर के ऑफिस के लिए निकलते हैं। तो मतलब यही है द प्रोसेस ऑफ मैनेजमेंट में मल्टीपल एक्शंस होते हैं, बहुत सारे काम करने हैं, नहाना भी है, है ना, कपड़े भी पहनने हैं, आफ्टर दैट जो है फ्रेश भी होना है। तो ये एक क्रम में होंगे, performed in a series, series में होंगे, तभी जो है बिजनेस, जो बिजनेस एंटरप्राइज है उसके उद्देश्य को आप अचीव कर सकेंगे। पहले मैं कपड़े पहन लूँ और उसके बाद फिर नहाने जाऊँ, that will not be helpful. तो यही बोल रहे हैं कि मैनेजमेंट की जो प्रोसेस होती है उसमें मल्टीपल टास्क होते हैं जो कि एक सीरीज में करने पर ही हमको, अ, मतलब अपना टारगेट अचीव हो पाता है। The process of manage can, management can be classified as a social process. अब ये बोल रहे हैं कि जो मैनेजमेंट की प्रोसेस है उसको हम सोशल प्रोसेस भी बोल सकते हैं, क्योंकि इसमें it involve relationship and cooperation between people and their team effort. क्योंकि यहाँ पर क्या होता है, लोगों के बीच में एक रिलेशनशिप, एक कोऑपरेशन की ज़रूरत होती है, उनके चाहे लोग हों चाहे उनकी टीम हो, इसीलिए इसको सोशल प्रोसेस, मैनेजमेंट की प्रोसेस को हम सोशल प्रोसेस भी कह सकते हैं। जैसे आप एक बैंक में अगर काम करते हैं, ब्रांच में काम करते हैं, वहाँ पर अगर छः ही लोग हैं, स्टाफ मेंबर हैं, तो भाई कहीं ना कहीं हद तक आपकी आपस में एक रिलेशनशिप होती है, फ्रेंडशिप रिलेशनशिप इस्टेब्लिश हो जाती है, आप एक दूसरे के साथ कोऑपरेट करते हैं। तो जो मैनेजमेंट की प्रोसेस है उसको हम सोशल प्रोसेस भी कह सकते हैं, क्योंकि समाज को हमने जोड़ लिया, सामाजिक, सामाजिकता उसके अंदर ले आए। And this process is continuous process as development on various fronts which economic, social, political, regulatory are taking place all the time. और ये जो मैनेजमेंट की प्रोसेस होती है फ्रेंड्स, ये कंटिन्यूअस प्रोसेस होती है, क्योंकि एक प्रॉब्लम सॉल्व करोगे, you solve a problem, new problem crop up, एक प्रॉब्लम सॉल्व करो दूसरी प्रॉब्लम आ जाती है। तो ये कंटिन्यूअस मैनेजमेंट एक कंटिन्यूअस प्रोसेस होती है, क्योंकि किसी न किसी एंड पर कुछ ना कुछ प्रॉब्लम डेवलप होती ही रहती है। A manager is suppose to deal with the multiple problem at the same time. जो मैनेजर होता है उसको एक साथ में कई सारी प्रॉब्लम्स को डील करने की ज़रूरत होती है, जो कि डिफरेंट डिफरेंट रेजोल्यूशन स्टेज पर होंगी। हर एक प्रॉब्लम अलग अलग स्टेज पर होगी। हो सकता है, अ, ऑफिस में दो लोगों की नहीं बनती है, मैनेजर उनकी प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर रहा है, उधर सर्कल ऑफिस से, जोनल ऑफिस से फ़ोन आया हुआ है कि आज ये टारगेट पूरा करना है, उसको भी वो सॉल्व कर रहा है। मतलब अलग अलग तरीके की दस कस्टमर उसके सामने आए हुए हैं जिनकी अपनी प्रॉब्लम है, तो उनको भी सॉल्व कर रहा है। तो manager is suppose to deal with the multiple problem, एक साथ कई सारी प्रॉब्लम्स को वो डील कर रहा होता है सेम टाइम पर, है ना।
It could be which could be a different, मतलब और हर एक प्रॉब्लम अलग अलग स्टेज पर है, जरूरी नहीं कि सभी खत्म होने की स्टेज पर ही हों। The complexity of management has laid down the foundation of breaking down each activity into various part और sub activity so that we can understand and complete understand the complete significance of each activity. तो ये जो मैनेजमेंट की कॉम्प्लेक्सिटी है, जो इतना ज़्यादा जटिलता है, उसी की वजह से ये बात सामने आती है कि हमें क्या ज़रूरत है कि हम हर एक एक्टिविटी को ब्रेक डाउन कर दें, हर एक एक्टिविटी को कई पार्टों में तोड़ दें, ओके, जिन्हें हम सब एक्टिविटी भी बोल सकते हैं, ताकि हम जो है मतलब हर एक एक्टिविटी के महत्व को समझ सकें। और इसी की वजह से this is the reason for division of management task into different element. इसी वजह से जो मैनेजमेंट के टास्क हैं उनको डिफरेंट डिफरेंट एलिमेंट में डिस्ट्रीब्यूट किया गया है। वो हैं planning, organising, staffing, directing and controlling. और ये फ्रेंड्स आपके चैप्टर भी हैं, चैप्टर नंबर टू है, चैप्टर नंबर थ्री है, चैप्टर नंबर फोर है, चैप्टर नंबर फाइव है और ये चैप्टर नंबर सिक्स है। ये ख़त्म हो जाएगा तो आपका मॉड्यूल ए भी ख़त्म हो जाएगा। ओके, तो ये बोल रहे हैं कि यही कारण है कि मतलब मैनेजमेंट को, मैनेजमेंट में हमने क्या किया कि मैनेजमेंट जो है कॉम्प्लेक्स प्रोसेस थी, इसी वजह से उसको हमने सब पार्ट में डिवाइड कर दिया ताकि हर एक एक्टिविटी को हम अच्छे से समझ सकें। तो इसी वजह से इनको जो मैनेजमेंट की प्रोसेस है, मैनेजमेंट के टास्क हैं, उनको डिवाइड किया गया planning, organising, staffing, directing and controlling में डिवाइड किया गया है। स्टाफिंग बाद में आया है, जो पहले हेनरी फॉयल वगैरह ने दिया था, उसमें प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, डायरेक्टिंग और कंट्रोलिंग ही दिया था, ये चार ही दिए थे, लेकिन बाद में फिर स्टाफिंग को भी इसमें ऐड कर दिया गया है। ओके, तो इन्हीं इन्हीं मतलब ये पांचों अगर हमने पढ़ लिया तो ये पूरा मॉड्यूल, मतलब मॉड्यूल ए आपका ख़त्म भी हो जाता है। Although all these elements are interconnected, मतलब आगे अभी इसी चैप्टर नंबर वन में ही हम थोड़ा थोड़ा प्लानिंग भी, थोड़ा ऑर्गेनाइजिंग, थोड़ा स्टाफिंग, थोड़ा डायरेक्टिंग और थोड़ा कंट्रोलिंग पढ़ेंगे, वो भी इस चैप्टर में दिया हुआ है। लेकिन आगे चल करके ये पूरे के पूरे चैप्टर में कन्वर्ट हो जाएंगे और प्लानिंग क्या है पूरा पढ़ेंगे, ऑर्गेनाइजिंग क्या है पूरा एक चैप्टर ही डेडिकेटेड है। ओके, तो although all these elements are interconnected, तो ये सारी चीज़ें planning, organising, staffing, directing, controlling, और ये इसी क्रम में होती है फ्रेंड्स, ये भी ध्यान रखिएगा। Planning, organising, staffing, directing and controlling, POS D C, P O S D C, है ना, ये इसी क्रम में होती है फ्रेंड्स। ओके, पहले आप कंट्रोलिंग नहीं कर सकते, सोचिए कि प्लानिंग बाद में करेंगे, पहले जो है हम डायरेक्टिंग कर देते हैं, तो पॉसिबल नहीं होगा। ओके, ये इसी क्रम में होती हैं। तो all these elements are interconnected, each of these can be analysed as a sub process, मतलब ये भले ही आपस में कनेक्टेड है लेकिन इनको हम एक अलग प्रोसेस के तौर पर एनालाइज कर सकते हैं। And each element contribute to the success of an organisation, और हर एक एलिमेंट किसी ऑर्गेनाइजेशन की सक्सेस में कंट्रीब्यूशन करता है, इररेस्पेक्टिव ऑफ द साइज। मतलब कहने का चाहे प्लानिंग हो, चाहे ऑर्गेनाइजिंग हो, स्टाफिंग हो, डायरेक्टिंग हो, कंट्रोलिंग हो, ये सभी किसी भी ऑर्गेनाइजेशन की सक्सेस में, सफलता में अपना कंट्रीब्यूशन देते हैं, चाहे वो ऑर्गेनाइजेशन छोटे साइज़ की हो या बड़े साइज़ की हो, चाहे वो पब्लिक एंटरप्राइज हो चाहे प्राइवेट एंटरप्राइज हो, चाहे वो सोल प्रोपराइटर हो, पार्टनरशिप फर्म हो, कोई कंपनी हो, या फिर इंडस्ट्री हो, बिजनेस हो, सर्विस हो, नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन हो, इन सभी में ये सारे के सारे एलिमेंट्स जो है अपना महत्वपूर्ण रोल अदा करते हैं। ओके, तो मैनेजमेंट प्रोसेस में हमने देखा पूरा मैनेजमेंट, मतलब मैनेजमेंट एक प्रोसेस है अपने आप में ना। तो प्रोडक्टिविटी किसी भी जो है ऑर्गेनाइजेशन में, बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन में प्रोडक्टिविटी यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्टिविटी हर कोई चाहता है। ओके, तो जो भी लोग कंपनी के अफेयर्स को देखते हैं उनके ऊपर दबाव रहता है कि आप प्रोडक्टिविटी को बढ़ाइए ताकि हम अपना प्रॉफिट बढ़ा सकें, जिससे कि हम जो स्टेक होल्डर्स हैं जिन्होंने हमें लोन वगैरह दे रखा है उनकी उम्मीदों को, जिन्होंने हमारे शेयर खरीद रखे हैं उनकी उम्मीदों को, समाज की उम्मीदों को हम खरा उतर सकें। ओके, जो मैनेजमेंट प्रोसेस होती है उसमें बहुत सारे एक्शंस होते हैं जो कि एक सीरीज में किए जाने चाहिए, एक क्रम में किए जाने चाहिए ताकि बिजनेस का जो उद्देश्य है उसे पूरा किया जा सके। जो मैनेजमेंट की प्रोसेस होती है उसको हम सोशल प्रोसेस भी बोल सकते हैं, समा क्योंकि हम इसमें सामाजिक तौर पर भी इन्वॉल्व हो जाते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो टीम है, जो लोग हैं, उनकी आपस में रिलेशनशिप, उनके आपस में कोऑपरेशन डेवलप हो जाते हैं। Okay, this process is continuous process. ये मतलब जो मैनेजमेंट प्रोसेस होती है कंटिन्यूअस प्रोसेस होती है, क्योंकि आ, किसी न किसी फ्रंट पर कोई ना कोई जो है समस्या डेवलप होती रहती है, चाहे इकोनॉमिक फ्रंट पर, चाहे सोशल, चाहे पॉलिटिकल, चाहे रेगुलेटरी फ्रंट पर। कोई ना कोई एक प्रॉब्लम आप सॉल्व करेंगे, दूसरी प्रॉब्लम जो है बट तैयार हो जाएगी। मैनेजर्स को एक समय पर ही बहुत सारी प्रॉब्लम्स के साथ डील करना होता है सेम सेम टाइम पर, और हर एक प्रॉब्लम अलग अलग रिजोल्यूशन स्टेज पर होती है। इन्हीं सभी कॉम्प्लेक्सिटी को देखते हुए मैनेजमेंट में आ, मतलब मैनेजमेंट की ये कॉम्प्लेक्सिटी को देखते हुए हर एक एक्टिविटी को डिफरेंट डिफरेंट सब एक्टिविटीज़ में बांट दिया गया है। इसी वजह से यही रीज़न है डिवीजन ऑफ मैनेजमेंट टास्क का, जो है उसको डिफरेंट डिफरेंट मतलब कि मैनेजमेंट के जो टास्क हैं उनको जो है डिवाइड कर दिया गया है डिफरेंट डिफरेंट एलिमेंट में, जिनमें आपका planning, organising, staffing, directing and controlling आता है। Planning, organising, staffing, directing and controlling. POS, POS machine होती है, डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर्स होते हैं, ठीक है, पॉस डीसी। ये सभी एलिमेंट्स यानी जो पॉस डीसी है आपका, ये सभी आपस में कनेक्टेड हैं, बिल्कुल कनेक्टेड हैं, लेकिन फिर भी हम इनको एनालाइज करना चाहें तो एक सब प्रोसेस के तौर पर हम एनालाइज कर सकते हैं, और इनमें से हर एक एलिमेंट जो है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन की सक्सेस में अपना रोल अदा करता है, कंट्रीब्यूट करता है, चाहे वो संस्था बड़ी हो या छोटी हो, चाहे उसकी ओनरशिप का टाइप जो है पब्लिक हो या प्राइवेट हो, चाहे उसका कॉन्स्टिट्यूशन सोल प्रोपराइटर फर्म हो यानी कि एक व्यक्ति है वही चला रहा है, पार्टनरशिप फर्म है, कई लोग पार्टनर बन करके, या कोई कंपनी है, या ऑर्गेनाइजेशन किस टाइप का है, इंडस्ट्री है, बिजनेस कोई कर रहे हैं, दुकान खोली हुई है, कोई सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं, कोई नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन चला रहे हैं, तो इन सभी के सक्सेस में ये पॉस डीसी जो है हेल्प करता है फ्रेंड्स। ओके, तो फ्रेंड्स जो है ये पहले चैप्टर का पहला लेक्चर यहीं पर ख़त्म होता है। होप है आपको पसंद आया होगा।
पहला लेक्चर है तो मैं यहाँ पर लाइक वगैरह के लिए रिक्वेस्ट कर दूंगा आपसे। उम्मीद है कि आप जो है लाइक करेंगे और जो भी आपके कंसर्न्स हो, कमेंट्स हो, उनको बताइए ताकि उसको भी रिजॉल्व किया जा सके। Thank you so much friends.